हेलो दोस्तों, मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपके अपने चैनल GS With Ashwani में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि अभी-अभी आरआरबी चंडीगढ़ का लेवल 5 का रिजल्ट आ चुका है और धीरे-धीरे इस सभी आरआरबीज़ का लेवल 5 का रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। तो मैंने जो सीरीज़ चलाई थी लेवल 5 की Cutoff की, उनके रुझान आने भी शुरू हो गए हैं कि वो कितनी सही हुई, कितनी गलत हुई। अभी तक 4 आरआरबीज़ के लेवल 5 के रिजल्ट आए हैं, चेन्नई का, सिलीगुड़ी का, भुवनेश्वर का और चंडीगढ़ का, जिसमें से 3 आरआरबी का Cutoff Analysis मैंने किया था, भुवनेश्वर का नहीं किया था, चेन्नई का किया था, सिलीगुड़ी का किया था और चंडीगढ़ का। चेन्नई की Cutoff लगभग आसपास है, उसमें 3 नंबर का डिफरेंस है जो Cutoff बताई गई थी, क्योंकि वो एक ही Cutoff बताई गई थी टाइपिंग और नॉन टाइपिंग के लिए। उसमें बोला गया था हर Cutoff में कि अगर इससे आपके 3-4 नंबर ज़्यादा हैं तो आप नॉन टाइपिंग के लिए 100% श्योर हैं, और अगर 3-4 नंबर कम है तो भी टाइपिंग पोस्ट पे आपका सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। और वो एवरेज मार्क्स है, अगर उस नंबर लाने के बाद आपने टाइपिंग क्लियर की है तो 100% लिख के लीजिए कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और हर जोन का जो Cutoff आ रहा है उसमें टाइपिंग की जो Cutoff है वो उससे 3-4 नंबर कम जा रही है, नॉन टाइपिंग की उससे 3-4 नंबर ज़्यादा जा रही है। तो आप भी अपने जोन की वीडियो जाके देख सकते हैं और उससे 3-4 नंबर ज़्यादा हैं तो आपका नॉन टाइपिंग पे भी सिलेक्शन हो जाएगा, और 3-4 नंबर कम है तो टाइपिंग अगर आपने क्वालिफाई की है तो अभी आपका सिलेक्शन 100% हो जाएगा। तो ये आप जान सकते हैं। तो आप जाइए Videos देखिए और ये वीडियो देख सकते हैं Proof के तौर पे। ये तीनों आरआरबी की वीडियो मेरे चैनल पे पड़ी हुई है, उनकी Cutoff आ चुकी है, Cutoff देखिए, वीडियो देखिए और मिलाइए कितनी सही गई है, और कमेंट करके बताइए कि कैसा रहा Analysis. और भी अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।